नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल आप सभी का मंथन में स्वागत करता हूं। हाल ही में केंद्रीय परिवहन, राजमार्ग व जहाजरानी मंत्री Nitin Gadkari जी ने यह जानकारी दी है कि भारत ऐसे हाईवेज का निर्माण कर रहा है जिस पर चलते हुए गाड़ियां जो होंगी वो स्वतः ही चार्ज हो जाएंगी। उन्होंने कहा है कि सरकार सोलर एनर्जी और विंड एनर्जी से चलने वाली इलेक्ट्रिक हाईवेज बनाने पर काम कर रही है और इन हाईवेज पर चलते हुए भारी भरकम ट्रक से लेकर बसें और अन्य छोटे वाहन आदि चार्ज हो सकेंगे। जब यह जानकारी हमारे सामने आई है तो हमारे मन में कई प्रकार के प्रश्न और सवाल उठ रहे हैं, जैसे कि ये ई हाईवेज क्या होते हैं, यह किस प्रकार से काम करते हैं, इनके फायदे क्या हो सकते हैं, क्या भारत जैसे विशाल देश में इस प्रकार के ई हाईवेज का जो निर्माण है वह संभव है। इस प्रकार के जो प्रश्न हैं आज के इस सेशन में हम लोग कवर करने का प्रयास करेंगे। तो आइए आज का सेशन हम लोग प्रारंभ यहाँ पर करते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि इलेक्ट्रिक हाईवेज होते क्या हैं। यदि आम हाईवेज की हम लोग बात करें तो ये सड़कें मूलतः पक्की सड़कें से बनी होती हैं जिन पर प्रत्येक प्रकार की जो गाड़ियां हैं वह दौड़ सकती हैं। और वहीं electric highway ऐसे हाईवे होते हैं जिन पर कुछ इस प्रकार के इक्विपमेंट्स लगाए जाते हैं और एक ऐसा सिस्टम बनाया जाता है जिससे होकर गुजरने वाली जो गाड़ियां हैं वह बिना रुके ही अपनी बैटरी चार्ज कर सकती हैं। यानी साधारण शब्दों में हम लोग कह सकते हैं कि electric highway इलेक्ट्रिक सुविधा से लैस ऐसे हाईवेज होते हैं जहां से गुजरने वाली जो गाड़ियां होंगी वह स्वतः ही चार्ज होती जाएंगी। जैसा कि बगल में आप लोग देख रहे होंगे अपने स्क्रीन पर इन वीडियोस में कि किस प्रकार से जो गाड़ियां हैं वह सड़कों के ऊपर दौड़ रही हैं और स्वतः ही चार्ज हो रही हैं। अब यहाँ पर है कि इन गाड़ियों के चार्ज होने के लिए दो प्रकार के तरीकों का यहाँ पर हम लोग इस्तेमाल कर सकते हैं। पहला तरीका होगा ओवरहेड वायर के जरिए। जैसा कि साधारणतः हम लोग देखते हैं रेल और मेट्रो वगैरह में कि रेल इंजन और मेट्रो के इंजन ओवरहेड वायर के थ्रू इलेक्ट्रिक वायरों के साथ में संपर्क में रहते हैं और उनसे इलेक्ट्रिक का जो फ्लो होता है जिसके परिणाम स्वरूप रेल और मेट्रो इंजन रेलगाड़ी को आगे खींचती हैं। वहीं दूसरी ओर हम लोग देख सकते हैं कि रोड के नीचे ही एक इक्विपमेंट लगाया जाएगा जिसके माध्यम से ये गाड़ियां चार्ज होती रहेंगी। अब यहाँ पर है कि इन इलेक्ट्रिक हाईवेज पर जब गाड़ियां दौड़ेंगी तो ये बिना कोई प्रदूषण फैलाए 120 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ सकती हैं। वहीं आगे यदि हम लोग देखें ओवरहेड पावर लाइन को, तो ओवरहेड पावर लाइन के नीचे जैसे ही कोई गाड़ियां आएंगी तो इनके ऊपर लगे ये जो पेंटोग्राफ हैं इन्हें सेंसर्स एक्टिवेट कर देते हैं और ये पेंटोग्राफ वायर के ऊपर जुड़ जाते हैं, जिसके द्वारा जो करंट का फ्लो है इन गाड़ियों में होने लगता है और बैटरियां चार्ज होने लगती हैं। वहीं इन electric highway पर इस टेक्निक से भारी भरकम ट्रकों को ही चार्ज किया जा सकता है, क्योंकि इनकी जो ऊंचाई है उनके अनुसार तय की जाती है। इनके माध्यम से छोटी और मंझले साइज की जो गाड़ियां हैं उन्हें चार्ज नहीं किया जा सकता है। अब यहाँ पर प्रश्न उठता है कि यदि इस प्रकार से गाड़ियों को सड़क पर ही चार्ज किया जाएगा तो क्या गाड़ियों के मध्य टक्कर हो सकती है या एक दूसरे से टकरा करके दुर्घटना का शिकार हो सकती हैं या उन्हें बिजली का झटका लग सकता है। तो यहाँ हम लोग एक उदाहरण से समझ सकते हैं कि कोलकाता में चलने वाले जो ट्राम होते हैं वो भी सड़कों पर चलते हैं और उन्हें ओवरहेड वायर की मदद से ही चलाया जाता है। इसके अतिरिक्त यदि हम लोग देखें तो भारतीय रेल ओवरहेड वायरों के माध्यम से ही करंट प्राप्त करती हैं और उनके माध्यम से ही ये आगे बढ़ती हैं, तो ना बिजली का खतरा है और ना ही यहाँ पर किसी प्रकार के दुर्घटना की बात हो सकती है। तो यहाँ पर यदि हम लोग देखें तो ये दोनों ही जो आशंकाएं हैं हमारी, ये निर्मूल साबित होती हैं। अब यदि हम लोग बात करें दूसरे प्रकार के ग्राउंड लेवल पावर सप्लाई की, तो यहाँ पर जो इलेक्ट्रिक का कनेक्शन होगा वह सड़क के अंदर ही लगाया जाएगा। इसके लिए सड़क के नीचे रेल या कॉइल लगाए जाएंगे, जिनके माध्यम से इलेक्ट्रिक का जो प्रवाह होगा वह गाड़ियों के माध्यम से होते हुए उनके बैटरीज तक पहुंच पाएगा। अब यहाँ पर ग्राउंड लेवल पावर सप्लाई में जो चार्जिंग की तकनीक है वह भी दो प्रकार की है। पहला है इलेक्ट्रिक रेल के माध्यम से। तो जब इलेक्ट्रिक सड़क के ऊपर से किसी भी प्रकार की इलेक्ट्रिक गाड़ियां जब गुजरती हैं तो गाड़ियों में लगे हुए जो खास सेंसर्स होते हैं ये इलेक्ट्रिक रेल या कॉइल के संपर्क में आते हैं और इनकी बैटरियां जो होंगी वो चार्ज होने लगती हैं। यदि हम लोग fleetevolution.com की बात करें तो उनके अनुसार रोड के नीचे लगाए गए इलेक्ट्रिक केबल और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक ट्रांसमीटर से इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड पैदा होता है और इस एनर्जी को उस रोड से गुजरती गाड़ी के अंदर लगा एक खास कॉइल उसे खींचता है और गाड़ियों की बैटरी जो होती है वह चार्ज होती है, जिसके परिणाम स्वरूप कार की रेंज को यह बढ़ा देता है। वहीं दूसरी तकनीक में हम लोग वायरलेस चार्जिंग का प्रयोग करते हैं। यह भी ग्राउंड लेवल पावर सप्लाई तकनीक है और लेकिन यहाँ पर होगा क्या कि जो रोड से चार्जिंग होगी लेकिन यह चार्जिंग इंडक्टिव चार्जिंग या वायरलेस चार्जिंग होगी। इस तरह की तकनीक में गाड़ियां जो होंगी वह चार्जिंग के लिए कॉइल की जगह सेंसर्स के जरिए ही रोड पर लगे चार्जिंग पॉइंट के संपर्क में आने पे चार्ज हो जाती है। इस प्रकार का यदि हम लोग उदाहरण देखें तो हमारे मोबाइल फ़ोन की जो वायरलेस चार्जिंग तकनीक होती है इसी सिद्धांत पर काम करती है। अब यदि हम लोग देखें कि ग्राउंड लेवल पावर की जो तकनीक है यह ओवरहेड पावर तकनीक से सस्ती होती है। यदि हम लोग यूरोपीय देशों की बात करें, सड़कों पर चलने वाले ट्राम भी रोड पर बिछी हुई पटरियों के माध्यम से ही पावर सप्लाई का इस्तेमाल करते हैं। यह तस्वीर फ्रांस के बॉर्डियॉक शहर की है, जहां ट्राम ग्राउंड पावर सप्लाई से चल पा रहा है। अब यदि हम लोग आगे बढ़ें तो विश्व में सबसे पहले इस प्रकार के हाईवेज का उपयोग कहाँ हुआ इसे देख लेते हैं। तो 1990 से लेकर के 2010 तक, 1990 से 2010 के बीच कई कंपनियों ने इलेक्ट्रिक रोड बनाने के जो प्रोजेक्ट्स हैं उन पर काम किया है। परंतु सबसे पहले जो सफलता है साउथ कोरिया को प्राप्त हुई, जिसने अपने शहर गुमी में बसों के लिए 2013 में 7.5 किलोमीटर लंबा इलेक्ट्रिक रूट बनाया था। उसके पश्चात साउथ कोरिया ने सेजोंग शहर में तथा गुमी में ही बसों के लिए अन्य इलेक्ट्रिक रूट वहां पर बनाए हैं। अब 2018 में स्वीडन ने अपने शहर स्टॉकहोम में विश्व की पहली इलेक्ट्रिफाइड सड़क प्रारंभ की थी, जिस पर चलते हुए कार, बस, ट्रकों की बैटरियां जो है स्वतः ही चार्ज हो जाती हैं। स्वीडन में बनाए गए इस प्रकार के इलेक्ट्रिफाइड सड़क में वायरलेस चार्जिंग इक्विपमेंट लगा होता है, जिसके माध्यम से गाड़ियां जो हैं वह चार्ज होती रहती हैं। यह जो तस्वीरें हैं यह स्वीडन शहर की है। यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं कि जो वहाँ के कर्मचारी हैं वो सड़क के नीचे इलेक्ट्रिक कॉइल बिछाने का कार्य कर रहे हैं। वहीं वहाँ पर चलने वाली ये जो गाड़ियाँ हैं वह इस कॉइल के माध्यम से ही ये चार्ज हो पा रही हैं। तो यहाँ यह तस्वीर स्वीडन की थी, जहाँ पर रोडों को इलेक्ट्रिफाइड किया जा रहा है। यदि हम लोग 2019 में जर्मनी की बात करें तो जर्मनी ने 2019 में फ्रैंकफर्ट शहर के पास विश्व का पहला electric highway प्रारंभ किया है, जिस पर चलते हुए हाइब्रिड ट्रक रिचार्ज हो सकते हैं। और यह जो हाईवे है करीब 10 किलोमीटर लंबी है। इस हाईवे का निर्माण जर्मनी में सीमेंस मोबिलिटी कंपनी के द्वारा किया गया है। अभी वर्तमान समय की बात हम लोग करें तो अमेरिका, ब्रिटेन, जापान और फ्रांस ये सभी देश electric highway और इलेक्ट्रिक रोड बनाने पर काम कर रहे हैं। अब यदि हम लोग भारत की बात करें तो भारत में भी पिछले कई सालों से electric highway प्रोजेक्ट पर काम चल रहा है और 2023 में देश का पहला electric highway प्रारंभ होने की भारत सरकार की उम्मीद है। अब यदि हम लोग देखें कि भारत में कब और कहां से शुरू होगा यह electric highway, तो उस पर एक नज़र डाल लेते हैं। तो भारत में electric highway बनाने की जो योजना है वह 2016 में प्रारंभ की थी और भारत ने विश्व के सबसे लंबे electric highway के निर्माण के लिए अटल हरित विद्युत राष्ट्रीय महामार्ग नामक एक योजना प्रारंभ की थी। ये पीटी के पॉइंट ऑफ व्यू से अत्यंत ही महत्वपूर्ण है कि electric highway बनाने के लिए भारत सरकार के द्वारा किस योजना का प्रारंभ किया गया है। तो यह योजना है अटल हरित विद्युत राष्ट्रीय महामार्ग। इसके तहत सबसे पहले Delhi Jaipur expressway और दिल्ली या आगरा Yamuna expressway को electric highway बनाने का प्रोजेक्ट चल रहा है। अब यदि हम लोग बात करें Yamuna expressway की, तो Yamuna expressway पर electric highway का जो ट्रायल था वह दिसंबर 2020 में हो चुका था। वहीं दिल्ली जयपुर हाईवे का जो electric highway बनाने के लिए जो ट्रायल था वह 9 सितंबर 2022 को प्रारंभ हो चुका है, जो अगले एक महीने तक यह चलने की संभावना है। इसके बाद ही इन दोनों एक्सप्रेसवे पर भारत में electric highway का प्रारंभ होगा और इस पर इलेक्ट्रिक गाड़ियां दौड़ते हुए हमें दिखाई देंगी। अब दिल्ली जयपुर हाईवे और दिल्ली आगरा Yamuna expressway को मिलाकर देखा जाए तो करीब 500 किलोमीटर electric highway का मार्च 2023 तक प्रारंभ होने की उम्मीद है और यह देश का ही नहीं अपितु विश्व का सबसे लंबा electric highway होगा। ध्यान रखिएगा कि दिल्ली जयपुर हाईवे और दिल्ली आगरा Yamuna expressway विश्व का सबसे लंबा electric highway बनने वाला है। वर्तमान समय में विश्व में सबसे लंबा electric highway बर्लिन में है, जिसकी लंबाई 109 किलोमीटर है। अब हम लोग भविष्य की योजना को देखें तो पिछले ही साल लोकसभा में एक प्रश्न का जवाब देते हुए केंद्रीय परिवहन मंत्री Nitin Gadkari जी ने यह बताया था कि सरकार की योजना है करीब 1300 किलोमीटर लंबे दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे पर electric highway इस पर बनाया जाए और इस एक्सप्रेसवे पर मार्च 2023 तक काम पूरा होने की उम्मीद है। और इस एक्सप्रेसवे पर electric highway का एक अलग से लेन बनाने की योजना की गई है। यानी यदि हम लोग देखें कि साइड में कि एक ओर से ही इस पूरे पथ को क्या कर दिया जाएगा, इलेक्ट्रीफाइड कर दिया जाएगा। इसके नीचे इलेक्ट्रिक कॉइल बिछा दी जाएंगी, जिसके माध्यम से जो है चलते हुए ही गाड़ियां स्वतः चार्ज होती रहेंगी और अपने डेस्टिनेशन को ये कवर कर पाएंगी। वर्तमान समय में यदि हम लोग देखें तो दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे पर electric highway के 2 से 3 साल यानी 2024 से 25 तक पूरा होने की यह संभावना दिखाई देती है। अब यदि यहाँ पर हम लोग देखें कि electric highway बनाने के क्या क्या लाभ हो सकते हैं, तो वर्तमान समय में electric highway का निर्माण जो है दो कारणों से किया जा रहा है और इसे भविष्य बदलने वाली सोच के रूप में वर्तमान में देखा जा रहा है। वर्तमान समय में संपूर्ण विश्व फॉसिल फ्यूल पर निर्भर है। यातायात प्रणालियां जो है विश्व की वह फॉसिल फ्यूल या पेट्रोल और डीजल पर आधारित होती हैं। तो यदि इस प्रकार के हाईवेज का निर्माण किया जाता है तो हमारा जो परिवहन क्षेत्र होगा वो फॉसिल फ्री हो जाएगा और इसके माध्यम से जो फैलने वाला वायु प्रदूषण है उसमें अत्यधिक मात्रा में कमी आएगी। इसके अतिरिक्त यदि हम लोग देखें तो वर्तमान समय में भारत अपनी आवश्यकताओं का 80% पेट्रोलियम पदार्थ आयात करता है और भारत के मामले में इसमें कहीं न कहीं विदेशी मुद्रा की बचत यहाँ होते हुए दिखाई दे रही है, जो भारतीय अर्थव्यवस्था पर एक सकारात्मक प्रभाव भी डालेगा। और सर्वप्रथम हम लोग देखते हैं कि वायु प्रदूषण की समस्या से यहाँ पर किस प्रकार से निपटा जा सकता है। तो सीमेंस कंपनी का मानना है कि यदि ट्रकों के ट्रैफिक वाले हाईवेज में से 30% को यदि इलेक्ट्रीफाइड कर दिया जाता है ट्रकों को, तो प्रत्येक साल करीब 70 लाख टन कम कार्बन डाइऑक्साइड उत्सर्जित होगा। यानी इतने कार्बन डाइऑक्साइड को हम लोग वायुमंडल में निकलने से रोक सकते हैं। इसके अतिरिक्त पेट्रोल डीजल की बचत होगी, जिसे हम लोग परिवहन मंत्रालय के डाटा के अनुसार समझ सकते हैं कि उनका मानना है इलेक्ट्रिक हाईवेज के बनने से प्रत्येक वर्ष करीब 32 लाख करोड़ लीटर पेट्रोल डीजल की बचत होगी, जिसके कारण हर साल देश के लॉजिस्टिक लागत में करीब 1 लाख करोड़ रुपए की कमी आएगी। वहीं इलेक्ट्रिक गाड़ियों के बाजार में भारत में वृद्धि होगी। परिवहन मंत्री Nitin Gadkari जी के अनुसार इलेक्ट्रिक हाईवेज बनाने पर 2.5 लाख करोड़ रुपए खर्च कर रही है, जिससे भारत में इलेक्ट्रिक वाहनों के खरीद में काफी वृद्धि होगी। यदि वर्तमान समय में हम लोग देखें Ministry of State for Heavy Industries के आंकड़े के अनुसार तो भारत में जो कुल इलेक्ट्रिक व्हीकल हैं वह 13.92 लाख की संख्या है। इसमें सबसे ज़्यादा 7.93 लाख जो हैं वह थ्री व्हीलर हैं, वहीं लगभग 5.5 लाख के आसपास टू व्हीलर हैं और फोर व्हीलर लगभग 54,000 के आसपास इलेक्ट्रिक गाड़ियां भारत में इस्तेमाल हो रही है। यदि भारत में इस प्रकार के इंफ्रास्ट्रक्चर का डेवलपमेंट होता है तो इसमें कोई शक नहीं कि आने वाले समय में भारत में इलेक्ट्रिक व्हीकल का जो मार्केट है उसका साइज और भी बड़ा होने की उम्मीद यहाँ पर दिखाई देती है। इसके अतिरिक्त यदि हम लोग बात करें तो इलेक्ट्रिक हाईवेज सरकार की देश में 26 ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे निर्माण की जो योजना है उसका एक हिस्सा है। सरकार की योजना है कि इन 26 ग्रीनफील्ड एक्सप्रेसवे निर्माण करते समय देश भर के हाईवे के किनारे लगभग 3 करोड़ पेड़ लगाने की है। तो इस प्रकार के प्रोजेक्ट से न केवल हमारा देश हरा भरा होगा अपितु वायु प्रदूषण की जो समस्या है, जो एयर पॉल्यूशन की भारत में समस्या है, उससे भी निजात मिलने की यहाँ पर संभावना दिखाई दे रही है। तो आज के सेशन के लिए इतना ही था। उम्मीद करता हूं कि आज की जानकारी आप लोगों को काफ़ी पसंद आई होगी और आपकी तैयारियों में सहायक भूमिका अदा की होगी। इस सेशन को आप अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर सकते हैं। साथ ही यदि आपको इस सेशन से संबंधित किसी भी प्रकार का कोई भी प्रश्न पूछना हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। Thank you.